नमस्कार सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत। मैं doctor MAHENDER KHARDIYA, assistant professor A B S T, department of commerce. प्रिय विद्यार्थियों, आज हम आपसे चर्चा करेंगे calculation of PV ratio. Calculation of PV ratio. PV का मीनिंग है प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, लाभ मात्रा अनुपात की गणना। देखिए, मार्जिनल कॉस्टिंग में पीवी रेशियो का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग होता है, क्योंकि अगर आपने पीवी रेशियो का कैलकुलेशन कर लिया तो आप पीवी रेशियो की सहायता से कई प्रकार के, जैसे फिक्स्ड कॉस्ट है, वेरिएबल कॉस्ट है, सेल्स है, प्रॉफिट है आदि की गणना आसानी से कर सकते हैं। इसलिए पीवी रेशियो की गणना करना आपको आना चाहिए। और पीवी रेशियो का सूत्र क्या है, इसकी गणना किस प्रकार से करते हैं और पीवी रेशियो किसे कहते हैं, इन सब बातों से के बारे में आपसे बातचीत करेंगे। तो सभी विद्यार्थी पूरा ध्यान से सुनेंगे और इसको समझेंगे ताकि आप इसका पूरा लाभ उठा सकें और आपके एग्जामिनेशन में अपने स्कोर को बेहतर कर सकें। तो शुरू करते हैं कैलकुलेशन ऑफ पीवी रेशियो। लाभ मात्रा अनुपात से जो तात्पर्य है वो है अंशदान का विक्रय राशि से संबंध, यानी कंट्रीब्यूशन का सेल्स की वैल्यू से संबंध, अर्थात पीवी रेशियो बराबर एस को डिवाइड कर देंगे, सी को डिवाइड करेंगे एस से और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। सी का मीनिंग है कंट्रीब्यूशन और एस का मीनिंग है सेल्स इंटू हंड्रेड। अगर आपको पीवी रेशियो का कैलकुलेशन करना है तो फॉर्मूला क्या होगा, contribution divide sales into hundred. और लाभ मात्रा अनुपात का तात्पर्य अंशदान का विक्रय राशि से संबंध है। तो इस प्रकार इस फॉर्मूले की सहायता से आप पीवी रेशियो की गणना कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको सेलिंग प्राइस पर यूनिट और वेरिएबल प्राइस पर यूनिट दिया है तो उसकी सहायता से भी आप विक्रय लाभ मात्रा अनुपात की गणना कर सकते हैं।
और इसके साथ साथ एक जो महत्वपूर्ण परिस्थिति होती है वो ये होती है कि यदि किसी एक अवधि में आपको हानि और दूसरी अवधि में लाभ दिया गया हो तो पीवी रेशियो की गणना करनी है। इससे संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आता है कि आपको एक सत्र में हानि दे दी और दूसरे सत्र में आपको लाभ दे दिया, तब आप पीवी रेशियो की गणना किस प्रकार से करेंगे। तो देखिए, इस परिस्थिति में आपको पीवी रेशियो की गणना करने के लिए एक फॉर्मूला यूज अलग से करना होगा। वो फॉर्मूले का फॉर्मूला क्या होगा? Change in profit divide change in sales into hundred. Change in profit divide change in sales into hundred. तो इसको और ज़्यादा बेहतर समझें एक उदाहरण के माध्यम से। तो ये देखिए, एक उदाहरण है, इसमें आपको दो प्रकार के दो ईयर के आंकड़े दिए गए हैं, ग्यारह बारह और बारह तेरह। इसमें आप सेल्स देख सकते हैं, एक लाख रुपए की है ग्यारह बारह में और बारह तेरह में चार लाख रुपए की है। और इसके साथ साथ आपको दिया गया है प्रॉफिट और सेल्स। तो ये देखिए, दस हज़ार का लॉस दे दिया और नेक्स्ट ईयर आपका पचास हज़ार का प्रॉफिट। तो एक ईयर में आपको लॉस हो रहा है और दूसरे ईयर में आपको प्रॉफिट हो रहा है। तब आपको गणना करनी है पीवी रेशियो की। अगर आपने पीवी रेशियो की गणना कर ली तो ये ब्रेक इवन पॉइंट की गणना, percentage of variable cost to sales, इसकी गणना आप आसानी से कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप गणना कर सकते हैं फिक्स्ड कॉस्ट की। किसकी? फिक्स्ड कॉस्ट की। तो शुरू करते हैं पीवी रेशियो की गणना। तो देखिए, पीवी रेशियो बराबर जो सूत्र मैंने अभी आपको बताया था, चेंज इन प्रॉफिट तो डिवाइड कीजिए change in sales into hundred. तो change in profit second year बारह तेरह का आपका प्रॉफिट देखिए, इसमें प्रॉफिट दिया हुआ है पचास हज़ार रुपये और ग्यारह बारह का दिया गया है माइनस दस हज़ार। तो पचास हज़ार माइनस कोष्टक शुरू माइनस दस हज़ार को डिवाइड कीजिए, चार लाख सेल्स है आपकी बारह तेरह की और ग्यारह बारह की है एक लाख रुपए। तो चार लाख माइनस एक लाख इंटू हंड्रेड, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस। तो पचास हज़ार में दस जोड़ दीजिए तो साठ हज़ार, और चार लाख में से एक लाख को लेस कर दीजिए तो तीन लाख इंटू हंड्रेड बराबर कितने परसेंट हो गए, बीस परसेंट आपका पीवी रेशियो कैलकुलेट हो गया है।
अब आपको ध्यान होगा कि बीईपी पॉइंट की कैलकुलेशन करने के लिए आपको चाहिए फिक्स्ड कॉस्ट, इसलिए सबसे पहले किसकी गणना करेंगे? फिक्स्ड कॉस्ट की गणना आपको करनी होगी, क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट के बगैर आप बीईपी की गणना नहीं कर सकते हैं। तो फिक्स्ड कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होगा कि सेल्स को पीवी रेशियो से गणना कीजिए और प्रॉफिट को लेस कीजिए, जो रिमेनिंग अमाउंट आएगा वो फिक्स्ड कॉस्ट है। तो देखिए एक ईयर में करते हैं, सेल्स आपकी कितनी है? चार लाख रुपए, और पीवी रेशियो कितना आ गया? बीस परसेंट। तो चार लाख का बीस परसेंट माइनस पचास हज़ार, प्रॉफिट कितना है? पचास हज़ार। तो अस्सी हज़ार में से पचास हज़ार को लेस कीजिए, जो रिमेनिंग अमाउंट आएगा वो आएगा आपका फिक्स्ड कॉस्ट। अमाउंट कितना आ गया? तीस हज़ार। तो पीवी रेशियो की सहायता से आप फिक्स्ड कॉस्ट आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब अपन चलते हैं ब्रेक इवन पॉइंट की तरफ। तो ब्रेक इवन पॉइंट का हमारा फार्मूला क्या होगा? फिक्स्ड कॉस्ट को डिवाइड कीजिए पीवी रेशियो से और मल्टीप्लाई कीजिए हंड्रेड से। तो फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है? तीस हज़ार, जिसकी गणना अभी आपने की है, और पीवी रेशियो की गणना आपने की थी वो कितना था? बीस परसेंट, और हंड्रेड जैसे को मल्टीप्लाई कीजिए तो अमाउंट आएगा एक लाख पचास हज़ार रुपये। तो ब्रेक इवन पॉइंट कितना हो गया? एक लाख पचास हज़ार। तो ब्रेक इवन पॉइंट की गणना आपने कर ली है, अमाउंट आ गया एक लाख पचास हज़ार। अब आपको गणना करनी है वेरिएबल कॉस्ट की। तो वेरिएबल कॉस्ट की गणना करने के लिए आपको सहायता लेनी होगी पीवी रेशियो की, कि one minus portions of contribution, contribution का कितना भाग है वो उसमें से एक में से लेस कीजिए और जो रिमेनिंग अमाउंट आएगा वो आपका वेरिएबल कॉस्ट होगा। तो देखिए हंड्रेड माइनस पीवी रेशियो बराबर हंड्रेड माइनस ट्वेंटी परसेंट क्या है आपका पीवी रेशियो। रिमेनिंग अमाउंट कितना है? अस्सी परसेंट ऑफ सेल्स, अस्सी परसेंट आपका सेल्स का है वो है वेरिएबल कॉस्ट। तो देखिए 2011 और 12 में आपका 80 परसेंट ऑफ एक लाख, एक लाख का 80 परसेंट की गणना जब हम करेंगे तो अमाउंट आपका कितना आएगा? अस्सी हज़ार। तो वेरिएबल कॉस्ट कितना हो गया आपका? अस्सी हज़ार हो गया 2011 और 12 में। इसी के अनुरूप आप 12 और 13 में वही फॉर्मूला यूज करना है, हंड्रेड माइनस पीवी रेशियो बराबर वेरिएबल कॉस्ट। तो हंड्रेड माइनस बीस परसेंट अमाउंट आया अस्सी परसेंट ऑफ चार लाख। चार लाख का आप अस्सी परसेंट कीजिए, अमाउंट आएगा तीन लाख बीस हज़ार। तो इस प्रकार से आप पीवी रेशियो की सहायता से variable cost, break even point और फिक्स्ड कॉस्ट की गणना आसानी से कर सकते हैं। और पीवी रेशियो की गणना करने के लिए आप तीन प्रकार के फॉर्मूले यूज कर सकते हैं। जो दो प्रकार के तो मैंने बता दिए थे, एक प्रकार का फॉर्मूला अगर कॉस्ट पर यूनिट दिया गया है तो आपको सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट को लेस कीजिए, जो रिमेनिंग अमाउंट आएगा वो आएगा कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट को डिवाइड कीजिए सेल्स पर यूनिट से और मल्टीप्लाई कीजिए हंड्रेड से, तो आपका जो अमाउंट आएगा वो आएगा percentage of PV ratio. PV ratio का परसेंटेज कितना है, इसकी गणना करने के बाद आप break even point, fix cost और वेरिएबल कॉस्ट भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस प्रकार पीवी रेशियो का बहुत सा उपयोग किया जाता है इन मार्जिनल कॉस्ट। और मार्जिनल कॉस्ट से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर आते हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसके साथ साथ अगर आपने सी ए, सी एस या किसी भी कंपटीशन का जो एग्ज़ाम होता है कॉमर्स से रिलेटेड सब्जेक्ट में, तो भी आपको इसमें बहुत से क्वेश्चन एग्ज़ाम में दिए जाते हैं और आपको उसका आंसर देना होता है। तो आप पूरा ध्यान से सुने और इसको नोट ज़रूर करें। मैं देखता हूँ कि कई विद्यार्थी नोट नहीं करते हैं, क्योंकि नोट करोगे वो सबसे महत्वपूर्ण है। नोट करने से आपकी याददाश्त बढ़ती है, तो नोट ज़रूर करें और साथ-साथ इसका अभ्यास भी करते रहें। सभी विद्यार्थियों का बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपने पूरा ध्यान से और इसको सुना, इसके लिए शुक्रिया, बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.